नमस्कारम, मैं विजय सिंह तंवर पुनः उपस्थित हूँ आपके अपने वितर्कशाला चैनल पर। आज का जब हम वीडियो बनाने का सोच रहे थे तो मेरे मन में पहला प्रश्न यही था, ये असमंजसता थी कि मैं पहला प्रश्न कौन सा लूँ। हमारे पास अनेकों प्रश्न थे। काफ़ी विचार विमर्श और मंथन के बाद ये तय किया मैंने कि जहाँ से इसकी संकल्पना निकल कर आती है वितर्कशाला चैनल की, कि हम पहला प्रश्न वहीं से लेंगे। जिन्होंने वो प्रश्न किया था वो राजस्थान के प्रतापगढ़ के रहने वाले अस्सी वर्ष के श्री जगदीश दास जी बैरागी थे। उनका स्वर्गवास हो चुका है। तो मैं स्वर्गीय जगदीश दास जी बैरागी को सबसे पहले तो धन्यवाद करूंगा कि उन्हीं की बातों से निकले हुए वैचारिक मंथन ने हमें आज इस चैनल तक पहुंचाया। और मैं ईश्वर से आशा करता हूं कि ईश्वर उन्हें अपने श्री चरणों में स्थान दे। तो बात ये थी कि एक दिन बैरागी अंकल मेरे पास आते हैं। उन्होंने मेरे दादाजी के साथ काम किया था, मेरी किराने की दुकान थी। लगभग आठ साढ़े आठ बजे के आसपास मेरे पास नियमित रूप से आ जाया करते थे। राम राम हुआ करती थी, मिलना जुलना हुआ करता था, कभी वो बैठ के अखबार पढ़ा करते थे, ऐसे ही कुछ बातें होया करती थी। उनका एक पोता आंजनेय, आंजनेय बैरागी, पाँच साल की उम्र लगभग रही होगी, वो मेरे पास आते थे रोज। उन्होंने एक दिन मुझसे बड़े भारी मन से प्रश्न करा। वो मुझे कभी तंवर जी कहते थे, कभी तंवर साहब कहते थे, बना जी कहते थे, विजय जी कहते थे। उनके मन में प्रेम से जो शब्द निकलता उस दिन वो कह दिया करते थे। उस दिन वो आए मेरे पास और उन्होंने एक बात रखी, तंवर जी एक बात बताइए, अस्सी वर्ष की मेरी आयु हो चुकी है। उन्होंने बड़े भारी मन से प्रश्न किया, शादी हो गई, बच्चे हो गए, पोते हो गए, कमा लिया, खा लिया, समझ नहीं आ रहा ये जीवन क्यों था, मैंने क्यों जीवन लिया, मैंने क्यों ये सब किया और अब मैं कहाँ हूँ। उनका स्वास्थ्य भी उस समय ठीक नहीं रहा करता था। तो उनके मन में ये बड़ा भारी प्रश्न था। उनको ऐसा लगता था कि उनका समय निकट है जाने का, लेकिन क्यों ये जीवन मैंने लिया, हमारा जीवन में उद्देश्य क्या है और हम सब लोगों का क्या उद्देश्य है। जब ये बात उन्होंने रखी तो मेरे मन को भी बड़ा धक्का जैसा लगा कि एक अस्सी वर्ष के वरिष्ठ पढ़े लिखे ज्ञानी, उस समय शायद उन्होंने डबल एम ए किया था, मुझे कंफर्म तो नहीं पर शायद तक उन्होंने डबल एम ए किया था एक समय पर। तो इतने समझदार व्यक्ति के मन में अगर इस प्रकार की असमंजसता थी तो मेरे मन को भी बड़ा धक्का लगा कि ऐसा क्यों है। अगर किसी व्यक्ति को ऐसा लग रहा है कि वो जीवन चक्र पूरा करने को है लेकिन उसके मन में फिर भी कोई प्रश्न रह जाता है, तो मैं भी बड़ा ऐसे दुख की बात मानता हूँ। पता नहीं कैसे, पर मैंने उस समय उनको संतुष्ट करके भेजा अपने जवाब से, उन्हें भी बड़ा अच्छा लगा। उसके बाद ही मैंने ये विचार किया कि इतने वरिष्ठ व्यक्ति के मन में ये प्रश्न है तो निसंदेह ही दुनिया में हजारों प्रश्न लोगों के मन में जीवित होंगे, पैदा हो रहे होंगे, खत्म हो रहे होंगे, और वो असमंजसताओं में जी रहा होगा, ये संशय प्रश्नों का सिलसिला यूँ चलता रहा होगा।
तो जो प्रश्न था उसकी जानकारी मैंने आपको बताई कि उनके मन में प्रश्न था कि हम इस पृथ्वी पर आए क्यों हैं, क्यों ये सब कर रहे हैं, क्यों जी रहे हैं। एक सामान्य सा, बहुत ज़्यादा टेक्निकल या आध्यात्मिक विषय पर नहीं जाएंगे कि ये चक्र, जीवन चक्र क्या है। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि दुनिया में प्रत्येक जीव, ना केवल मनुष्य, प्रत्येक जीव जो है उसका जो मुख्य उद्देश्य है वो है चीज़ों को ट्रांसफर करना। आपने आम खाया, एक वृक्ष है उससे आम तोड़ा, खाया, गुठली फेंकी, गुठली ने आम के आम के वृक्ष के सारे गुणों को अपने अंदर संचय कर रखा है। जब उस गुठली का वापस एक पेड़ बनेगा तो वो वापस उन्हीं गुणों को उन्हीं फलों में देगा, और यही जीवन चक्र है, ये इसी प्रकार चलता रहता है। तो आप और मैं इस संसार में, इस दुनिया में क्यों आए हैं? हम आए हैं data transfer करने के लिए। देखो, दुनिया में सभी लोगों का लक्ष्य एक नहीं है। अगर हमारा जीवन किसी विशेष उद्देश्य के लिए है तो तो ठीक है, हम उस उद्देश्य के प्रति अग्रसर हैं। लेकिन हमारा जीवन अगर सामान्य जीवन हम जी रहे हैं तो हमारा जो उद्देश्य है, हमारा जो जीवन चक्र है, उसके अंदर है सही जानकारी को, सही चीज़ों को data transfer करना। वो कैसे? मैंने बैरागी अंकल को बताया, मैंने अंकल आपने बहुत अच्छी पढ़ाई करी, बहुत अच्छे परिवार को तरीके से पाला, संभाला, सब कुछ करा। तो मैंने उन्हें बताया कि आपके बेटे जो हैं जितेंद्र जी बैरागी, मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन इसका है कि वो छोटे हैं या बड़े हैं, लेकिन उनके शायद छोटे बेटे हैं। तो जितेंद्र जी बैरागी जो है, जितेंद्र भैया जो है, उन्होंने आपसे ही सीखा है। जो आज वो परिवार को महत्व समझते हैं, घर का महत्व समझते हैं, आमदनी का महत्व समझते हैं, उन्हें धर्म का काफ़ी अच्छा ज्ञान है, वो भक्ति प्रवृत्ति के व्यक्ति हैं। तो ये जो सब उन्होंने सीखा है वो आपसे सीखा है, आपने उन्हें ये ट्रांसफ़र किया है। आज उनके जो पोते हैं आंजनेय, लगभग पाँच साल की उम्र में वह हनुमान चालीसा मतलब मुँह जबानी सुना दिया करते थे, आंजनेय की मैं बात कर रहा हूँ। तो ये ऐसे हो पाया कि हमने अपने जीवन से जो सीखा, जो अनुभव लिया, उसका data transfer करा हमने हमारी अगली पीढ़ी को। जिन लोगों की शादी नहीं होती, क्या वो ये नहीं करते? ऐसा नहीं है। हम बात करेंगे डॉक्टर अब्दुल कलाम साहब की, तो उन्होंने उनका जो जीवन का योगदान दिया वो दिया समाज के लिए, विज्ञान के लिए। उन्होंने जो डाटा एकत्र करा, उनके जो अनुभव थे वो सामाजिक नहीं होंगे, मैं मानता हूँ, लेकिन उनका जो योगदान था वहां पर लोग एक प्रतिशत से भी कम पहुंच पाते हैं। उन्होंने अपना योगदान विज्ञान में दिया, समाज में दिया, समाज के भविष्य में दिया, विज्ञान के भविष्य में दिया, आने वाली पीढ़ियों के, भारत के भविष्य में दिया। तो जिसके पास जो अनुभव लेता है वो अगली पीढ़ी को ट्रांसफर करता है। यही जीवन चक्र है। तो बैरागी अंकल ने जो सीखा वो सारा अनुभव मिला जितेंद्र भैया को, जितेंद्र जी बैरागी जी को, और उनसे जो अनुभव उनको मिल रहा है, वो जो देख रहे हैं, वो सीख रहे हैं, समाज में सही गलत की पहचान कर रहे हैं, लोगों को उसके प्रति समझाइश देते हैं, समझते हैं, बताते हैं, वह सब आंजनेय को मिल रहा है। ऐसा ही आपके परिवार में भी होता है। आज आपने जो भी सीखा है वो किसी न किसी माध्यम से सीखा है। आपने बहुत सारी चीज़ें, मैं कहता हूँ शुरुआती समय की जो भी चीज़ें हैं वो अपने माँ बाप से सीखी होंगी। आज आपने भोजन करना भी सीखा है तो आपके माँ बाप से ही सीखा है। हाँ, ये बात अलग है कि आपको उन्होंने खाना पीना सिखाया तो आज आप जीवों को खाने लग गए, तो ये आपने चुना है आपके जीवन में। उन्होंने आपको पीना सिखाया, आप दूध पी सकते थे, आप चाय पी सकते थे, आप पानी पी सकते थे, लेकिन आपने शराब पीना पसंद करा या शराब पीना चुना। ये आपके जीवन के बुरे अनुभव हैं या गलत अनुभव है या गलत संगत के अनुभव हैं, जो भी है। लेकिन आपने बेसिक चीज़ जो सीखी, आपने जो अच्छी चीज़ सीखी, जो मूल चीज़ सीखी, वो आपने अपने परिवार से ही सीखी, अपने परिजनों से ही सीखी, अपने आत्मज से ही सीखी। और यही मनुष्य का जीवन चक्र है। हम इसी तरीके से चलते हैं। हम अपने परिवार के अलावा हमारा दायित्व तो ये भी बनता है कि हम समाज में भी कुछ चीज़ें छोड़ें, समाज के प्रति भी। जैसे आज हम इस वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हैं बैरागी अंकल की, तो वो इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने मन में एक प्रश्न आया और उस प्रश्न को सोच के छोड़ के सो नहीं गए कि यार मैं खाना खाता हूँ और सो जाते हैं, क्या करें रे, दुनिया ऐसे ही चल रही है, ऐसा नहीं करा। तो उन्होंने ऐसा नहीं करा तो वो प्रश्न मुझ तक आया, मुझ तक आया तो मेरे मन में एक चिंता सी आई, मेरे मन में एक, एक, एक अलग सी कसक जैसी पैदा हुई कि यार क्या प्रश्न पूछ लिया इन्होंने। मेरे मन में कई विचार आए, कई मंथन आए। उसके बाद मैंने एक जीवन यात्रा पुस्तक लिखने का विचार करा, मैंने कई प्रश्न इकट्ठे करे। जब वो असफल रही तो हमने इस चैनल पर आए और हम यहाँ पर आ चुके हैं। तो जीवन में हमारा जो उद्देश्य है वो यह होना चाहिए कि हम अधिक से अधिक शोध करें। क्या शोध विज्ञान पर करनी है? नहीं। क्या आपको शोध किचन में करनी है? नहीं। पैसों पे। आपके शोध जो है वो वैचारिक शोध भी हो सकता है केवल। आपके मन में एक प्रश्न लाइए, आप उसे खोजिए, उसके उत्तर को खोजिए, आप उस उत्तर पर भी शोध कीजिए। क्या आपने जो उत्तर ढूंढा है, क्या आपने जो उत्तर पाया है, क्या आपने जो उत्तर समझा है वही सौ प्रतिशत सत्य है, या इसका भी कोई एक और पहलू है? विज्ञान भी ऐसे ही कार्य करता है, एक रिसर्च पूरी हो जाती है तो वो ऐसा नहीं है कि आजीवन सत्य थी या आजीवन वही बनी रहेगी, उसमें हर समय सुधार होते रहते हैं, बदलाव आते रहते हैं, बड़े से बड़े और शोधकर्ता आते हैं, नए शोधकर्ता आते हैं और वो चीज़ों को उतना ही सरल और बेहतर बनाने की कोशिश करते हैं। तो जीवन चक्र सभी का ऐसा ही है। हम किस प्रकार का data transfer कर रहे हैं यह भी निर्भर करता है। देखिए, data transfer कर रहे हैं, इसमें भी दो श्रेणियां हैं। एक तो हम बायोलॉजिकल data transfer करते हैं, आपका जो DNA है वो आपके बच्चे में है, आपके जो बच्चे में है वो आपके पोते में है, नाती में है, पोती में है, ऐसे ही चलता है। उसके बाद जो होते हैं अपने अनुभव का डाटा होता है, उसे हम ट्रांसफर करें। अपने जीवन में अच्छे अनुभव को पालिए, अच्छे प्रश्नों को पालिए, अच्छी चीज़ें सोचिए, अच्छा अनुभव लीजिए और उन्हें लोगों को लोगों तक पहुंचाइए। अगर आप अपने जीवन में कुछ अच्छा समझते हैं, नकारात्मक चीज़ें अपने आप आपके पास आ जाएगी। इस प्रकृति का जो स्वभाव वो विकारी प्रवृत्ति है। आप कुछ भी अगर अच्छा रखेंगे, आपने एक अच्छा सेब लिया, आप उसे रख दीजिए, अपने आप में चार दिन बाद सड़ने लग जाएगा। एक लोहे की कील लीजिए, महीने भर छोड़ दीजिए, जंग लग जाएगी। आप टीवी को मत चलाइए, खराब हो जाएगी। आप दीवारों पे घर में साफ सफाई मत कीजिए, सब गंदा धूमिल हो जाएगा। ये जो प्रकृति है ये विकारी प्रकृति है, यह सब कुछ अपने आप खराब होता जाएगा। नकारात्मक चीज़ें स्वयं आपको ढूंढ लेगी, लेकिन आपको सकारात्मक चीज़ों को ढूंढना है। यही आपका जीवन का लक्ष्य है, यही हमारे जीवन का लक्ष्य है। उन सकारात्मक पहलुओं को देखना है, समझना है, अपनाना है और लोगों तक पहुंचाना है। हम जितने लोगों तक पहुंचा सकते हैं वो हमारा एक सीमित क्षेत्र भी हो सकता है। हम हो सकता है कि परिवार के चार सदस्य तक ही पहुंचा पा रहे हैं, मोहल्ले के पंद्रह लोगों तक ही पहुंचा पाते हैं, शहर के दो सौ लोगों तक ही पहुंचा पाते हैं, देश के एक करोड़ लोगों तक पहुंचा सकते हैं, दुनिया के पचास करोड़ लोगों तक पहुंचा सकते हैं। ये सबका अपना अलग अलग है, लेकिन हम सभी का कार्य ये है। ऐसा नहीं है कि हम उठते हैं, खाते हैं, नौकरी करते हैं, सो जाते हैं, कोई क्या कर रहा है हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। हम हमारा जीवन इतना बदतर नहीं है जितना हमने इसे बना लिया है। आप इसे बहुत सहज के रख सकते हैं, आप चाहे तो इसे संघर्षमय बना सकते हैं, लेकिन आपको इसके साथ जीना होगा, आपको समय नहीं काटना है। आप उठते हैं, सो जाते हैं, खा जाते हैं, यही वाला चक्र अगर रोज चलता रहेगा, ये पशुवत जीवन है, ये पशुवत जीवन है। हमें ईश्वर ने, हमें इस प्रकृति ने, अगर आप ईश्वर नहीं मानते हैं तो इस प्रकृति ने आपको मनुष्य बनाया है, या नियति ने, समय ने आपको मनुष्य योनि में जन्म लिया है आपने, या आपके माँ बाप ने आपको जन्म दिया है, तो आपके जीवन में कुछ एक उद्देश्य होना चाहिए, कुछ सकारात्मक उद्देश्य होने चाहिए। कुछ नकारात्मक उद्देश्य अपने आप आपको ढूंढेंगे, लेकिन फिर भी आपके जीवन में आपके सकारात्मक उद्देश्य होने चाहिए। तो यही हमारे जीवन का लक्ष्य है। हम अपने जीवन में डाटा को ट्रांसफ़र करते रहते हैं, हम बायोलॉजिकल data transfer करते हैं बच्चों के माध्यम से, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के माध्यम से। ऐसा नहीं है कि सौ प्रतिशत सभी लोग इस कार्य में सफल हो पाते हैं। कुछ लोग बायोलॉजिकल data transfer कर रहे हैं, बच्चे पैदा कर रहे हैं, ठीक है। कुछ लोग अपने अनुभव को साथ में ट्रांसफ़र करते हैं कि मैंने अपने जीवन में सीखा, पढ़ा, जाना, ये तुम्हारे लिए है। कुछ लोग वैज्ञानिक डाटा, कुछ शोध का डाटा अपने जीवन में समझते हैं, अपनाते हैं, लिखते हैं और अगली पीढ़ी के लिए छोड़ के जाते हैं। तो हमें अपनी अगली पीढ़ी के लिए कुछ ना कुछ छोड़ना है, यही हमारे जीवन का उद्देश्य है। और एक बहुत अच्छी बात याद आई मुझे कि हमें अपने अगली पीढ़ी के लिए कुछ छोड़ना है, उसके अंदर ये प्रकृति भी आती है। हम बहुत तेज़ी से इस प्रकृति का नाश कर रहे हैं। आपको ये सोचकर दुख होना चाहिए, आपको ये जानकर बड़ा असहज महसूस होना चाहिए। इस पृथ्वी पर 80 लाख से ज़्यादा जीव हैं, लेकिन अगर पृथ्वी का कोई विनाश सबसे ज़्यादा कर रहा है तो वो केवल मनुष्य जाति है, वो केवल मनुष्य जीव है। तो हमें इस प्रकृति को भी बचा कर रखना है अपने आगे वाली पीढ़ी के लिए। अगर आपने Hindu परिवार में जन्म लिया है तो निश्चित ही आपका दाह संस्कार होता होगा, लेकिन आप जब आप मरते हैं तो आप कम से कम एक पेड़ लकड़ी लेके जाते हैं जलने के लिए। तो जीवन में कम से कम ब्याज ना सही दे सके तो एक पेड़ तो लगाइए। आपका शायद यही एक सकारात्मक कार्य आपके आने वाली पीढ़ी के लिए कुछ यादगार बन जाए। तो आप ऐसा मत सोचिए कि आप जीवन में कुछ किसी को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। आप कुछ भी नहीं, आपकी शादी नहीं हो रही, आप विज्ञान में शोध नहीं कर सकते, आपके परिवार में कोई आपको ऐसा लगता है मेरा वंश आगे नहीं बढ़ सकता तो मैं क्या ट्रांसफ़र करूँ, तो आप समाज में कर सकते हैं, आप इस प्रकृति में कर सकते हैं। हमारे पास देने के लिए बहुत कुछ है अगर हम देना चाहें तो। ये आप पर निर्भर करता है कि आप क्या चुनते हैं। इसलिए अपने जीवन में अपने दैनिक दिनचर्या का वाला एक लक्ष्य भी बनाइए।